हे गाइस, कैसे आप लोग? मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं Fantasy xpress का यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं kabaddi के नेक्स्ट मैच के बारे में जो कि खेला जाने वाला है Patna Pirates versus Gujarat Giants के बीच में। तो इस मैच को फुली कवर करेंगे, कौन से प्लेयर्स आपके लिए बेस्ट होंगे उनको टीम में चूज़ करेंगे, लॉजिक क्या होगा लेने के लिए वो ऑन मैट देख लेंगे। सबसे पहले हम आपको बता देना चाहते हैं kabaddi का जो फाइनल अपडेट है वो आपको हमारे चैनल पर मिलेगा, टेलीग्राम चैनल पर, तो उससे जुड़ना आपका काफ़ी ज़रूरी है। ये वो चैनल है जहाँ पे हम आपको विनिंग टीम्स वगैरह प्रोवाइड करते हैं और मोस्टली हमारा इन्वेस्टमेंट माई फेव इलेवन और बैट बॉल इलेवन पे होता है और हमारी टीम्स भी काफ़ी अच्छा वर्क कर रही हैं। आप देख रहे हैं कल के मैच के जो सिलेक्शन थे हमारे, सबके सब ने अच्छा परफॉर्मेंस दिया, कप्तानी वाइस कप्तानी बहुत अच्छी रही। ग्रैंड लीग के कुछ और ऑप्शंस आपको दिए थे, उन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिया। तो ये चीज़ें आपको मिलेंगी हमारे टेलीग्राम चैनल पर। तो इसके लिए सबसे पहले टेलीग्राम की ऐप को अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लीजिए, फिर हमारे टेलीग्राम चैनल kabaddi xpress को ज्वाइन कर लीजिए। कैसे ज्वाइन करेंगे? सबसे आसान तरीका है, इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में चले जाइए, सबसे ऊपर आपको मेरा कमेंट पिंड मिलेगा, सबसे ऊपर वाला कमेंट मेरा होगा, उस पर लिंक मिलेगा, लिंक पे क्लिक करिए, इस टाइप का कुछ लिंक है और ज्वाइन करिए आज ही इस चैनल को। छत्तीस सौ से आज ज़्यादा सब्सक्राइबर ज्वाइन हो चुके हैं और ये सिर्फ kabaddi खेलते हैं और अच्छा विन करते हैं, यहाँ पर जीतते हैं। सो गाइज, आज के मैच में हम कैसे विनिंग करेंगे, क्या स्ट्रेटजी होगी, इस वीडियो में देखने वाले हैं, समझने वाले हैं और फिर फाइनली आपको Dream11 की टीम बना के देंगे, बट वो सबसे लास्ट में बनाएंगे। सबसे पहले हम लॉजिक समझेंगे। G U Z versus G U sorry G U J versus P A T, यानी Gujarat Giants versus Patna Pirates के बीच में kabaddi का ये पचासवां मुकाबला है Vivo pro kabaddi 2022 season 9 का। तो अगर हम बात करें रैंकिंग्स की तो उसमें भी आपको पता है Gujarat Giants ज़्यादा अच्छा कर रही है, पटना पायरेट्स लगातार जो है ख़राब प्रदर्शन कर रही है। सो Gujarat Giants थोड़ी सी फेवरेट टीम होगी, तो इसके प्लेयर्स पे आपको ज़्यादा फोकस करना है। हालांकि दोनों टीमों का डिफेंस भी कंपेयर कराऊंगा और जो बेस्ट डिफेंस है उसको हम सेलेक्ट करेंगे। ऑन मैट क्या होगा वो भी देखेंगे, यानी कि कौन सा रेडर जाएगा तो उसके सामने कौन सा डिफेंस खेलने वाला है, उस डिफेंस में कितनी क्षमता है, वो कितने पॉइंट दे सकता है, सब कुछ देखेंगे। चलिए हम एक यहाँ पे आपको बता ही देते हैं। सबसे पहले Gujarat Giants का ही हम परफॉर्मेंस देख लेते हैं। पहले हम आपको बता देते हैं पिछले मैच में इन लोगों ने क्या किया और उसके बाद ऑन मैट हम चीज़ों को समझेंगे। सबसे पहले Gujarat Giants की तरफ से पिछले मैच में राकेश संगरोया बिल्कुल नहीं चले, रेड्स बहुत डालते हैं, बट लास्ट मैच में सिर्फ छः सक्सेसफुल रेडर थी। आमतौर पे ये कम से कम आठ दस सक्सेसफुल रेड तो करते ही हैं, बट छः बहुत कम हो गई पिछले मैच के हिसाब से। प्रतीक दाहिया पिछले मैच में खेले, चार सक्सेसफुल रेड इनकी भी थी, दोनों के दोनों राइट रेडर हैं और अपनी टीम के मेन रेडर हैं। यानी Gujarat Giants का जो रेडिंग डिपार्टमेंट में है उसमें से नाइन्टी परसेंट रेडर जो हैं वो राइट से ही डलनी है, नाइन्टी से ज़्यादा बल्कि। और प्रशांत कुमार हैं जो लगभग ना के बराबर ही रेडर डालते हैं, मेन रेडर्स राकेश संगरोया और प्रतीक दाहिया है इनके पास, ठीक है। फिर आते हैं इनके कवर्स, कवर्स में सौरभ गुलिया बहुत अच्छे फॉर्म में देखे गए हैं। अकरम शेख का फॉर्म थोड़ा सा आप कह सकते हैं एवरेज ही चल रहा है, बहुत अच्छा नहीं करते, बहुत ख़राब भी नहीं करते, बट सौरभ गुलिया का परफॉर्मेंस बहुत खतरनाक है। पिछले मैच में डिफेंस से छः सक्सेसफुल टैकल पॉइंट दिए जो कि काफ़ी ज़्यादा थे, और इस मैच में भी राइट कवर की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा होगी। आपको ऑन मैट अभी चीज़ें बताऊंगा, बस वीडियो को स्किप नहीं करना है, पूरा देखना है और समझना है, तब टीम बनानी है। इनके अगर कॉर्नर्स की बात करें तो शंकर गडई और रिंकू नारवाल, ये भी कुछ खास परफॉर्मेंसेज नहीं दे पा रहे हैं। एक आध मैच में चलते हैं, दूसरे मैच में नहीं चलते हैं, दिक्कत इनके साथ ये है। हालांकि पिछले मैच में रिंकू बहुत अच्छा खेले, लेफ्ट कॉर्नर इनका चार के चार टैकल सक्सेसफुल थे, बट कंसिस्टेंसी की कमी है इस टीम में अभी भी। बेंच में इनके पास पूर्णा सिंह है, पिछले मैच में यूज़ किया गया। उसके बाद चंद्रन रंजीत, ये थोड़े से इंजर्ड हो गए जिसके चलते ये पिछला मैच खेले नहीं थे। संदीप कंडोला है इनके पास, महेंद्र राजपूत, बहुत बड़ा स्क्वाड है इनके पास। पिछले मैच में ज़्यादा किसी का यूज़ किया नहीं इन्होंने। पटना पायरेट्स की हम वही बात करें तो ज़्यादा विनिंग्स इस साल ये कर नहीं पाए हैं। इनकी टीम का सिर्फ आप कह सकते हैं दो ही रेडर पे डिपेंडेंट है, जिसमें सबसे ज़्यादा डिपेंडेंट सचिन पे है। सचिन देखिए रेडें भी डालते हैं, सक्सेसफुल भी होती हैं और ये टैकल्स वगैरह भी अच्छा कर लेते हैं। राकेश संगरोया के साथ एक दिक्कत है कि राकेश संगरोया जो टैकल्स वगैरह में ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं होते, बट सचिन हो जाते हैं। तो कभी कभार आप देखेंगे कि टैकल से भी आपको सचिन पॉइंट दे जाते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। रोहित गुलिया ये लेफ्ट रेडर हैं और सचिन राइट रेडर हैं, और मोनू जो है ये भी राइट रेडर है। तो मैं आपको पहले बता दूं सचिन ज़्यादा रेडें डालते हैं, थोड़ी बहुत रेडें मोनू भी यहाँ से डालेंगे। तो आप कह सकते हैं कि टोटल टोटल आपको जो है वो 65% रेडें जो है राइट से डलती दिख सकती हैं और बाकी की 35 से 40% रेडें जो है वो लेफ्ट से डलती दिख सकती हैं। 60 से पैंसठ परसेंट रेडें यहाँ से राइट से डलेंगी इस टीम से, पटना पायरेट से। यानी सामने वाली टीम का राइट कवर आपके लिए ऑटोमेटिक इंपॉर्टेंट हो जाएगा। अभी ऑन मैच समझ लेते हैं। पिछले मैच में सचिन ने अच्छा किया, रोहित ने अच्छा किया, मोनू का मोनू को एज अ रेडर लाया गया, बट ये परफॉर्मेंस दे गए डिफेंस में और ये more of a defence player ही हैं। फिर नीरज कुमार है, ये काफ़ी अच्छे फॉर्म में है, पिछले मैच में तीन विकेटें लेके सॉरी तीन सक्सेसफुल टैकल्स करके गए हैं। इसके बाद मनीष है, लेफ्ट कवर इस टीम के, पिछले मैच में कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं थी, पांच टैकल्स में से सिर्फ एक सक्सेसफुल टैकल कर पाए। फिर सुनील है, राइट कवर इस टीम के, काफ़ी अच्छे फॉर्म में है, पिछले मैच में थोड़ा सा परफॉर्मेंस इनका अच्छा रहा नहीं। फिर मोहम्मद रिजा है, पिछले मैच में परफॉर्मेंस ठीक ठाक रही। बेंच में इनके पास रंजीत है, यहाँ पे इनके पास अब्दुल इंसामन है, ये कुछ प्लेयर्स अवेलेबल हैं, यहाँ पे इंजर्ड नहीं है साजन, इंजर्ड तो वो है चंद्रन रंजीत, तो इनको थोड़ा सा हटा दीजिएगा यहाँ से इंजरी से। बात करते हैं ऑन मैट क्या चल रहा है। ये तो चीज़ें आपने देखी, पिछले मैच का परफॉर्मेंस था क्या रहा उससे हमें कोई मतलब नहीं है। हम सीधा लॉजिक देखेंगे हमें किस प्लेयर को लेना है और क्यों लेना है। सबसे पहले हम बात करेंगे गुजरात जायंट्स की।
सो गाइस, सबसे पहले Gujarat Giants के रेडर्स को देखते हैं। Gujarat Giants अच्छा कर रही है थोड़ा सा। इसमें संगरोया जो है वो राइट से रेडे डालते हैं और प्रतीक पार्थिक दाहिया भी यहाँ पे राइट से रेडे डालते हैं और लेफ्ट से रेडे डालते हैं प्रशांत कुमार, बट वो उतनी रेडे डालते नहीं हैं। तो नब्बे परसेंट रेडे जो इस टीम की होंगी वो राइट से होंगी। अब देखिए राइट से जब संगरोया और पार्थिक दाहिया जो है ये रेडे डालने जाएंगे तो कौन कौन से प्लेयर इनके सामने आएंगे। सबसे पहले टीम का लेफ्ट कॉर्नर, डिफेंस वाली जो टीम है उसका लेफ्ट कॉर्नर बहुत मजबूत है और शादलू है वो मोहम्मद रिजा शादलू, ये मोहम्मद रिजा शादलू जो है ये आपको चिनैया जो है ये आपको लेफ्ट कॉर्नर में दिखेंगे। एक ही नाम है, ये दो तीन नाम है इनके, मोहम्मद रिजा शादलू चिनैया, ठीक है। तो ये आपको लेफ्ट कॉर्नर में दिखेंगे। अल्टीमेट डिफेंस है, बहुत ही तगड़ा डिफेंस है। और इसका अगर आप एवरेज कैरियर का टैकल रेट देखें तो 3.7 टैकल्स पर मैच के आसपास करता है। इसलिए शादलू यहाँ से यानी कि मोहम्मद रिजा जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। ये लेफ्ट कॉर्नर है टीम का, वो बहुत ज़्यादा मजबूत है। इस टीम का अगर हम राइट कॉर्नर देखें तो वो है सुनील, राइट कॉर्नर सुनील है और वो भी काफ़ी अच्छे फॉर्म में है सुनील, ठीक है। तो ये राइट कॉर्नर है, ये लेफ्ट कॉर्नर है, ठीक है। ये दो हो गए कॉर्नर। अब आएंगे कवर्स। कवर में अगर हम देखें यहाँ पे एक इनका राइट कवर होगा और एक यहाँ पे इनका लेफ्ट कवर होगा। राइट कवर कौन है इस टीम का? राइट कवर है नीरज कुमार। और लेफ्ट कवर कौन है? लेफ्ट कवर है मनीष। तो मनीष कुछ खास प्लेयर नहीं है, बट नीरज कुमार काफ़ी अच्छा प्लेयर है, ठीक है। तो जब राइट वाले रेडर जाएंगे ना यहाँ से राइट से रेडिंग डालने, तो एक तो इनको शादलू का सामना करना है, मोहम्मद शादलू चिनैया का। एक यहाँ से राइट रेडर जा रहा है तो उसको राइट कवर से सबसे ज़्यादा खतरा होता है, तो राइट कवर है नीरज, इनसे दिक्कत होगी और सुनील से दिक्कत होगी। ये डिफेंस सामने आएगा सुनील का, यहाँ पे सुनील का आएगा, नीरज कुमार का आएगा और यहाँ पे शादलू का आएगा। ये तीन डिफेंस प्लेयर रहेंगे। मनीष कब इन्वॉल्व होंगे? मनीष जब इन्वॉल्व होंगे जब लेफ्ट से रेडे डलेंगी, जो कि ना के बराबर डलनी है। तो मनीष का रोल डिफेंस में ज़्यादा कुछ इस मैच में नहीं रहेगा। डिफेंस में तीन ही प्लेयर हैं, सुनील यहाँ से, नीरज यहाँ से और मोहम्मद चिनई मोहम्मद शादलू चिनैया, ठीक है, वो यहाँ से। तो ये तीन डिफेंस रहेंगे और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो बनता है कॉम्बिनेशन वो लेफ्ट कॉर्नर और राइट कवर, यानी कि मोहम्मद शादलू चिनैया और नीरज कुमार, ये यहाँ से जो है घेरा डालेंगे और ये सबसे खतरनाक डिफेंस होता है किसी भी राइट रेडर के लिए। तो इनसे आज आपको हैवी पॉइंट मिल सकते हैं इस कॉर्नर से। हालांकि सुनील भी आएंगे बट मेन एरिया जो है वो ये कवर करते हैं नीरज और मोहम्मद रिजा शादलू चिनैया। राइट रेडर्स को परेशान करेंगे, मैक्सिमम रेडर भी राइट से डलनी है। तो ये हो गया कॉन्सेप्ट जब जायंट्स आएंगे रेडिंग करने। अब जब जो है जायंट्स का छोड़िए, अब आप देखिए यहाँ से पटना पायरेट्स का, ठीक है, पटना पायरेट्स के सचिन, रोहित गुलिया और मोनू, इनका हम देखते हैं क्या पैटर्न है। चलते हैं वापस से मैट पे और आपको एक बार वो भी मैं समझा देता हूँ।
सो गाइस पटना पायरेट्स की तरफ से सबसे पहले अगर हम राइट में देखें तो इनका मेन रेडर जो है वो सचिन यहाँ से रेड करेगा राइट से, और सचिन तो राइट से रेड करेगा ही, इसके अलावा राइट से रेडिंग जो है वो करेगा आ, मोनू। मोनू ज़्यादा रेडर नहीं डालेगा, पिछले मैच में भी आया था बट उसने सिर्फ डिफेंस ही करा था। तो सचिन मैक्सिमम रेडर डालता है, तो आप ये मान के चलो कि साठ परसेंट रेड इस टीम की जो है वो राइट से डलने वाले हैं, टोटल साठ परसेंट रेड है। और जो चालीस परसेंट बाकी रेडें हैं पटना की वो डालेंगे रोहित गुलिया लेफ्ट साइड से, ठीक है, रोहित गुलिया डालेंगे लेफ्ट साइड से बाकी की रेडें जो लगभग चालीस परसेंट होंगी, और जो साठ परसेंट रेडें जो हैं वो सचिन डालेंगे, सचिन डालेंगे राइट से, ठीक है। तो ये कॉम्बिनेशन है। सामने वाली टीम का लेफ्ट कॉर्नर, राइट कॉर्नर और कवर्स, इस पर हम चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले लेफ्ट कॉर्नर जो पड़ेगा वो रिंकू नारवाल है। रिंकू नारवाल ने पिछले मैच में बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी, बट कभी अच्छा खेलते हैं कभी ख़राब खेलते हैं, कंसिस्टेंसी नहीं है। तो रिंकू के सामने देखिए साठ परसेंट रेडें आनी है सामने से, सो मौका ज़रूर होगा। यहाँ से अगर हम बात करें इनकी राइट कॉर्नर की, तो यहाँ पे लेफ्ट रेडों के सामने जो होंगे वो होंगे शंकर गडई, जिनका भी फॉर्म अगर आप देखें तो बहुत अच्छा नहीं चल रहा है। शंकर गडई, इसके अलावा रिंकू नारवाल, ये इस टीम के कॉर्नर्स हैं। इन दोनों के पास अपॉर्चुनिटी रहेगी, जिसमें रिंकू नारवाल के पास ज़्यादा अपॉर्चुनिटी दिख रही है, ठीक है। ये लेफ्ट कॉर्नर है क्योंकि टीम के, और राइट रेडर के सामने हमेशा लेफ्ट कॉर्नर पड़ता है। अब राइट रेडर को सबसे ज़्यादा दिक्कत होगी राइट कवर से। कौन है इस टीम का राइट कवर? वो बहुत तगड़ा डिफेंस का प्लेयर है और वो है सौरभ गुलिया। और यही कारण है कि सौरभ गुलिया आज के मैच में आपको काफ़ी फैंटेसी पॉइंट दे सकता है, क्योंकि मैक्सिमम रेडों में इन्वॉल्व होगा, यानी कि साठ परसेंट जब यहाँ से पैंसठ परसेंट साठ परसेंट रेडें आएंगी तो सौरभ गुलिया और रिंकू नारवाल, इनका अच्छा कॉम्बिनेशन बनने वाला है। रिंकू सपोर्ट देगा और सौरभ जो है टैकल्स पे टैकल्स करेगा, तो सौरभ गुलिया से अच्छी एक्सपेक्टेशन है। हालांकि अगर चालीस परसेंट रेडें जो डलेंगी उनमें भी कुछ प्लेयर्स को इन्वॉल्व होना पड़ेगा, जैसे शंकर गडई यहाँ से इन्वॉल्व हो गए। अब शंकर गडई राइट कॉर्नर है, इनके साथ लेफ्ट कवर एक्टिव होगा जब लेफ्ट रेडर डलेंगी। ये लेफ्ट वाली जो रेडर है रोहित वाली, इनके सामने शंकर गडई और इस टीम का लेफ्ट कवर जो है वो है अकरम शेख। अकरम शेख का परफॉर्मेंस भी थोड़ा सा आप कह सकते हैं आ, कम ज़्यादा रहा है, कभी अच्छा भी कर रहे हैं, कभी नॉर्मल भी कर रहे हैं, कभी बिलो एवरेज भी कर रहे हैं। वहीं गुलिया लगातार अच्छा कर रहे हैं। तो अरकम शेख आपके लिए एवरेज पिक ही होंगे, लेफ्ट कवर में इन्वॉल्व होंगे, जो चालीस परसेंट रेडर डालेंगे उसमें अकरम शेख की इन्वॉल्वमेंट होगी। तो ये है ऑन पेपर ऑन मैट हमने देखा चीज़ों को। अब जल्दी से टीम बनाते हैं और क्या बेस्ट टीम बनती है वो देख लेते हैं। सो गाइस सबसे पहले तो आप एक लाइक कर दीजिए, काफ़ी मेहनत आपके लिए करते हैं, सो एक लाइक ज़रूर कर दिया कीजिए। अभी हम दिन में एक वीडियो कवर करते हैं, अगर अच्छा सपोर्ट आपका रहा तो हम दिन में दो वीडियो भी kabaddi के कवर कर दिया करेंगे और ये सारे लॉजिक्स आपको समझा दिया करेंगे किन को कब लेना है। अब देखो यहाँ पे कप्तानी वाइस कप्तानी का मैं आपको बता दूं, हो सकता है कि सचिन तनवर जो है वो राकेश संगरोया से ज़्यादा पॉइंट दे दें। तनवर के साथ एक बेनिफिट ये होता है कि ये टैकल्स वगैरह भी करते हैं, कोशिश करते हैं, और जब एक आध टैकल सक्सेसफुल हो जाए तो आपको पता है उसके बीस पॉइंट मिलते हैं। बहुत कम टैकल्स करते हैं बट करते तो हैं एटलीस्ट। संगरोया तो करते ही नहीं है। संगरोया का मेन जो ऑब्जेक्टिव है वो रेडर डालना और सक्सेसफुल रेडर डालना है। अगर आप कैरियर का एवरेज देखें ना तो साढ़े छः रेड पर मैच का एवरेज संगरोया का निकलेगा और साढ़े सात के आसपास का सचिन का निकलेगा, ठीक है। तो फेवरेट तो देखो संगरोया ही है, पिछले मैच में सचिन ने अच्छा किया, संगरोया ने अच्छा नहीं किया, बट अभी रिसेंटली ज़्यादातर मैचेस में संगरोया ने इस साल अच्छा किया है। तो मैं संगरोया के साथ एज अ कैप्टन जा रहा हूँ, सचिन के साथ एज अ वाइस कैप्टन जा रहा हूँ, बट एनी डे सचिन भी जो है वो ज़्यादा सक्सेसफुल रेडर डाल सकते हैं संगरोया से। वैसे भी उनका पॉइंट जो है साढ़े सात रेड पर मैच का जो कैरियर चल रहा है वो काफ़ी अच्छा है सचिन का, ठीक है। तो इसमें थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ कप्तानी वाइस कप्तानी में, बाकी आप बताओ कमेंट सेक्शन में क्या बेस्ट ऑप्शन होगा इन रेडर्स में से। अब बात करते हैं हम इनके ऑलराउंडर्स में, जिसमें आते हैं रोहित गुलिया, इनको आप टीम में पिक करिए। मोहम्मद रेजा, चेन्नैया, शादलू, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। बहुत तगड़ा डिफेंस है इनका और इनका कैरियर का 3.7 टैकल्स पर मैच का परफॉर्मेंस आता है सक्सेसफुल टैकल्स का। तो आप देखोगे हर मैच में ये दो, तीन और चार सक्सेसफुल टैकल करता ही करता है, तभी इसका एवरेज जो है थ्री और फोर के बीच में है। कभी कभी पाँच भी कर देता है, कभी तीन, तीन और पाँच के बीच में आप मैक्सिमम देखोगे, तभी उसका एवरेज 3.7 सक्सेसफुल टैकल्स पर मैच का बना हुआ है। इवन ग्रैंड लीग में कप्तानी वाइस कप्तानी का बहुत अच्छा पिक है और गुलिया को आपको पिक करना है, रोहित गुलिया को। यहाँ पे सौरभ गुलिया भी आपको टीम में पिक करने, इस टीम के सबसे तगड़े डिफेंस अगर कोई है तो वो सौरभ गुलिया हैं। नीरज कुमार, ये आपके लिए आज इंपॉर्टेंट होंगे। नीरज कुमार राइट कवर हैं और एक अच्छा जो डिफेंस जनरेट हो रहा है सामने वाली टीम के राइट रेडर्स के सामने, उसमें कुमार का इन्वॉल्वमेंट आज अच्छा रहेगा। सुनील को मैंने टीम में पिक करा है, ये अपनी टीम के राइट कॉर्नर है और सुनील अच्छा करते हैं मोस्ट ऑफ द मैचेस में, इसलिए इनको टीम में मैंने जगह दी है। अब देखो एन कुमार, नीरज कुमार और चिनैया का अच्छा पेयर बनने वाला है। राइट कवर है नीरज कुमार और लेफ्ट कॉर्नर है चिनैया, और ये लोग फंसाएंगे सामने वाले टीम के राइट रेडर्स को, यानी संगरोया को, ठीक है। अगर इनने संगरोया को अच्छा खासा रोक लिया ना तो ग्रैंड लीग में ये लोग आपके लिए कप्तानी वाइस कप्तानी के बहुत अच्छे पिक हो जाएंगे। थोड़ा लॉजिकल सोचिए, उसी हिसाब से मैंने टीमें वगैरह बना रखी हैं और आपको ऑन मैट भी चीज़ें समझा देता हूँ। इसके लिए आप हमें टेलीग्राम पे भी ज्वाइन हो सकते हैं, उसमें सारी चीज़ें आपको जो है फाइनल टीम वगैरह मिल जाती है। बट वीडियो देखने का फ़ायदा यह है कि आपको लॉजिक समझ में आ जाता है कि हमने किस प्लेयर को चुना है, क्यों चुना है। और जब आप ग्रैंड लीग में कप्तानी वाइस कप्तानी देंगे तो इन चीज़ों को देख के कर लेंगे कि अगर ये दो प्लेयर चलेंगे इसका मतलब है ये प्लेयर जो है उतना अच्छा परफॉर्म नहीं करेगा, अगर ये बहुत अच्छा परफॉर्म करेगा तो हो सकता है ये थोड़ा सा एवरेज परफॉर्म करें। इस टाइप से चीज़ों को समझेंगे तो kabaddi मैचेस में भी बहुत अच्छा कर पाएंगे। मैंने इसी साल से kabaddi शुरू किया खेलना और अच्छा जीत रहा हूँ, धीरे धीरे सीख रहा हूँ और आपको भी सिखा रहा हूँ। I hope video पसंद आया होगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।